हेलो दोस्तों, माया का प्यार भरा नमस्कार। आज हम बनाएँगे सिरका प्याज। इसके लिए हमें इस तरह के प्याज लेने हैं। नॉर्मल जो हम घर में यूज़ करते हैं प्याज, उनमें से ये छोटे साइज़ के हैं। आप भी जैसे मैंने ये बड़े साइज़ के प्याज़ों में से छाट के छोटे अलग किए हैं, उसी तरह से कर सकते हैं। इनके आगे पीछे को हम इस तरह से कट करेंगे और अच्छी तरह से इसका छिलका उतार देंगे। छिलका उतारने के बाद एक बाउल में पानी भरेंगे और उसके अंदर हम इसको डिप करते चले जाएँगे। देखिए, अगर आपके पास बड़ा प्याज है तो इसको हम इस तरह से कट कर सकते हैं। इसका ये वाला भाग हम जो भी खाना बना रहे हैं उसमें यूज़ कर सकते हैं। अब इस धोने के बाद मैं इसको एक कांच के बाउल में डाल दूँगी। इसमें डाल रही हूँ सिरका। सिरके को मैं चौथा हिस्सा ले रही हूँ और उसके बाद हम इसमें डालेंगे पानी, स्वाद अनुसार नमक। नमक की मात्रा आपको थोड़ी ज़्यादा लेनी है और एक चम्मच चीनी और मैं इसमें फूड कलर यूज़ कर रही हूँ। आप अगर फूड कलर यूज़ ना करना चाहे, चुकंदर को काट के डाल सकती हैं, जो सलाद के काम भी आता है। और इसको हम छोड़ देंगे रात भर के लिए और अगली सुबह ये खाने के लायक हो जाएगा। ये देखिए, मैंने यहाँ इसे बना के रखा हुआ है। ये कल मैंने बनाया था और इसे आप स्टोर कर सकते हैं एक हफ़्ते के लिए। इसे कांच के बाउल में या फिर कांच के जार में ही रखें। मैं आप लोगों को चटनी की रेसिपी में बोलती हूँ, सब्ज़ी बनाने की ज़रूरत नहीं है, पर आज बोल रही हूँ, अगर आप ये बना के रखती हैं तो आपको एक हफ़्ते तक चटनी बनाने की ज़रूरत नहीं है। आप ज़रूर इसे ट्राई कीजिए, आपको ये रेसिपी ज़रूर अच्छी लगेगी। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, हँसते रहिए और अपना बहुत ख्याल रखिए। Thank you.